नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस video में दोस्तों ration card में आप किसी भी प्रकार के ऑनलाइन खुद से अपडेट कर सकते हैं। जैसे में ration card में नया फैमिली का नाम को जोड़ना, ration card में फैमिली का नाम को डिलीट करना, ration card में फैमिली का नाम गलत है तो उस फैमिली का नाम को चेंज करना, ration card में मोबाइल नंबर को लिंक करना, बहुत सारे ऑप्शन को आप जो है कि ऑनलाइन अपडेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सारा चीज़ को आप कैसे अपडेट कर सकते हैं खुद से घर बैठे अपने मोबाइल या लैपटॉप के माध्यम से, तो उसके लिए इस video को कंप्लीट देखना होगा। इस video में हम पूरी डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप करके बतलाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, video को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा video को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, video को शुरू करते हैं। दोस्तों ration card में ऑनलाइन किसी भी प्रकार का अपडेट करने के लिए सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ब्राउज़र में टाइप करना है एन एफ एस ए, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक कर देना है। उसके बाद भारत सरकार का ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है थ्री लाइन के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर से थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है ration card, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है ration card details on state portals, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए सभी स्टेट का नाम इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाता है। और अगर आपका स्टेट का नाम यहाँ पे शो नहीं कर रहा है और अगर आप मोबाइल यूज कर रहे हैं तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है थ्री डॉट के ऑप्शन, थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है डेस्कटॉप साइट, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे देखिए सभी स्टेट का नाम जो कि इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस स्टेट पे क्लिक करना होगा। तो चलिए हम किसी एक स्टेट पे क्लिक करते हैं और इस प्रकार का एक नोटिफिकेशन शो हो जाता है। सबसे पहले ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद इस प्रकार से ऑफिशियल पोर्टल ओपन हो जाता है और इस ऑफिशियल पोर्टल पे डायरेक्ट आना चाहते हैं तो इसका लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है कार्ड होल्डर लॉगिन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों अगला इंटरफेस इस प्रकार से ओपन हो जाता है और दोस्तों यहाँ पे देखिए लॉगिन होने के लिए दो ऑप्शन दिया गया है। पहला लॉगिन होने के लिए यहाँ पे देखिए दिया गया है कि अगर आप आधार कार्ड से लॉगिन होते हैं तो आधार कार्ड से लॉगिन होने के बाद आप क्या-क्या ration card में अपडेट कर सकते हैं उसके बारे में दोस्तों यहाँ पे बताया गया है। तो आधार कार्ड से लॉगिन होते हैं तो यहाँ पे देखिए परिवार के मुखिया, परिवार के सभी सदस्य के जेंडर में सुधार आप कर सकते हैं। परिवार के मुखिया अपने डीलर के परिवर्तन कर सकते हैं। परिवार के मुखिया अपने ration card के प्रकार अंत्योदय, ये सारे चीज़ को आप बदल सकते हैं। राशन कार्ड की कैटेगरी को आप चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे बताया गया है परिवार के मुखिया परिवार के सभी सदस्य के मुखिया से संबंध में सुधार कर सकते हैं। तो आप आधार कार्ड से लॉगिन होते हैं तो दोस्तों आप आधार ओटीपी के द्वारा आप ये सारा चीज़ को अपडेट कर सकते हैं। या फिर दोस्तों अगर आप लॉगिन होते हैं राशन कार्ड के द्वारा तो दोस्तों राशन कार्ड के द्वारा आप लॉगिन होते हैं तो राशन कार्ड में आप क्या क्या अपडेट कर सकते हैं उसके बारे में यहाँ पे देखिए बताया गया है। तो पहले हम बताया कि नए सदस्य का नाम जोड़ सकते हैं, डीलर बदलना, मोबाइल नंबर में सुधार कर सकते हैं, जिला के अंतर्गत सदस्य का एक कार्ड से दूसरे कार्ड में अंतरांतरण करना, आधार नंबर में सुधार करना, सदस्य के नाम में सुधार करना, परिवार के मुखिया में परिवर्तन, सदस्य को हटाना, राशन कार्ड सरेंडर करना, सदस्य के जेंडर को सुधार करना, परिवार के मुखिया में सदस्य के संबंध में परिवर्तन करना, जन्म तिथि सुधार करना, पेट्रोल सब्सिडी के लिए आवेदन करना, ये सारा चीज़ जो है कि आप खुद से अपडेट कर सकते हैं अपना राशन कार्ड से लॉगिन होते हैं तो। तो चलिए सबसे पहले हम राशन कार्ड के द्वारा लॉगिन होते हैं तो लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे अपना राशन कार्ड नंबर फिलअप करना है, राशन कार्ड का प्रकार को सिलेक्ट करना है, यहाँ पे पासवर्ड को फिलअप करना है। पासवर्ड में दोस्तों यहाँ पे देखिए बताया गया है कि हेड जो मुखिया जिसके नाम से राशन कार्ड है उसका last eight digit Aadhaar number यहाँ पे टाइप करना होगा पासवर्ड के जगह, और इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप करना, लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। लॉगिन होने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए राशन कार्ड के बहुत सारे सर्विस यहाँ पे देखिए इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों राशन कार्ड में जो भी आप अपडेट करना चाहते हैं दोस्तों यहाँ से आप अपडेट कर सकते हैं। अगर राशन कार्ड में नया परिवार का नाम को जोड़ना चाहते हैं तो फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, या फिर मोबाइल नंबर को लिंक करना चाहते हैं या फिर चेंज करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, या फिर आधार कार्ड में किसी भी प्रकार के अपडेट करना है तो यहाँ पे क्लिक करना है। मेंबर्स का नाम ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सदस्य का नाम में सुधार करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। राशन कार्ड धारी का नाम को चेंज करने के लिए मुखिया परिवर्तन के ऑप्शन पे क्लिक करना है, या फिर परिवार के सदस्य को हटाना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ से जो भी आप अपडेट करना चाहते हैं यहाँ से देखकर आपको उसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे में हम राशन कार्ड में फैमिली का नाम को सुधार करना चाहते हैं तो चलिए सदस्य का नाम परिवर्तन वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। राशन कार्ड का पूरा डिटेल्स ओपन हो जाता है। तो सबसे पहले सिलेक्ट फैमिली मेंबर्स के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। जितना लोग का नाम होगा राशन कार्ड में उसका नाम यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, और यहाँ पे जिसका नाम यहाँ पे आप चेंज कर रहे हैं यहाँ पे जो यहाँ पे आधार नंबर उसका नंबर फिलअप करना है, वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद इस प्रकार की पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पे सबसे पहले मेंबर्स का नाम को सिलेक्ट करना होगा जिसका नाम चेंज कर रहे हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना होगा कि मेंबर्स के नेम चेंज कर रहे हैं या फिर मेंबर्स के फादर्स नेम या हस्बैंड नेम को चेंज कर रहे हैं या फिर मदर्स नेम, तो यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है।
और यहाँ पे जो नाम रखना चाहते हैं वही नाम को यहाँ पे आपको टाइप करना होगा, यानी जो आपके आधार कार्ड पे नाम है वही नाम को यहाँ पे टाइप करना है। और यहाँ पे हिंदी में नाम में टाइप करना होगा, जो आपके राशन कार्ड आधार कार्ड पे नाम होगा वही नाम को यहाँ पे टाइप करना है। यहाँ पे आधार कार्ड को अपलोड करना होगा, जिसका यहाँ पे साइज बताया गया है 200 के बी के अंदर यहाँ पे अपलोड करना है, जेपीजी में या पीएनजी में यहाँ पे अपलोड कर देना है। यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म को यहाँ पे अपलोड करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है सेंड रिक्वेस्ट के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो उसके बाद राशन कार्ड में अपडेट हो जाता है। तो दोस्तों सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म को कहाँ से अपलोड करना है और कैसे उसे डाउनलोड करना है, कैसे फिलअप करना है, तो सबसे पहले बैक हो जाना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है थ्री लाइन के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है डाउनलोड, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म का लिस्ट यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो राशन कार्ड में क्या आप अपडेट कर रहे हैं उसी के अनुसार यहाँ पे आपको डाउनलोड करना होगा। तो राशन कार्ड में हम नेम चेंज कर रहे हैं, तो चलिए फर्स्ट वाले ऑप्शन पे इस प्रकार से क्लिक करते हैं। इस प्रकार से फॉर्म डाउनलोड हो जाता है। इस फॉर्म को स्कैन करके वहां पे अपलोड कर देना है। उसके बाद सेंड रिक्वेस्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद राशन कार्ड में अपडेट हो जाता है। कुछ दिन तक आपको वेट करना होगा। तो दोस्तों इसी प्रकार से अपना अपना स्टेट पे यहाँ पे क्लिक करके चेक कर लेना है कि हमारे स्टेट में ऑनलाइन की सुविधा है या नहीं है। दोस्तों किसी किसी स्टेट में जो है कि ऑनलाइन की सुविधा जारी कर दी गई है, आप ऑनलाइन खुद से अपडेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों video अगर पसंद आए तो video को एक लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।